दुनिया में सबसे पहले सुपर कॉम्पीटर 1964 में बनाये गया था लेकिन मैं आपसे सवाल पूछू कि इंडिया में सबसे पहले सुपर कॉम्पीटर किसने खरीड़ा था तो आप क्या कहेंगे देखिए आप किसी IT का, किसी S.O. का, किसी Government, Organization का नाम लेने वाले हैं आप बिल्कुल गलत है, इंडिया में सबसे पहले सुपर कॉम्पीटर खरीड़ा था संपकलाल सौक्सी ने आप हैरान हो गई न, ओभी 1970 में आठ करूर रुपिया देगे, अब सवाल ये है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, मैं बताता हूँ संपकलाल सौक्सी एसियन पेंट का मालिक है, और वो एसियन पेंट को इंडिया में कोने कोने हर एक दिलार के पांस पहुसान आजाते थे जिसके लिए उन्हें मैसिक्स डाटा एनेलेस करना था, तो कि सुपर कॉम्पीटर से ही पॉसिबल था, आप उनकी डिमाग की डाट देनी परेगी, उन्होंने सुपर कॉम्पीटर 1970 में खरीडर था, तब जब कोई कॉम्पीटर का नाम धंग से लेने के लिए भी नहीं जा झाल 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 झाल